हेलो गाइस, मैं सूरज राज अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में Bsc 1st year student जो भी है तो उसके लिए मैं बॉटनी का फर्स्ट पेपर लेके आया हूं, जो 2021 में आने वाले क्वेश्चन की बात करने वाला हूं। तो 2021 में कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। यदि आपका भाई हाई स्कूल, इंटर, बीए या फिर Bsc कर रहा है, कह सकते हैं, या फिर बीकॉम कर रहा है, तो उनके लिए हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रखे हैं 2021 में आने वाले क्वेश्चन। आप उन क्वेश्चनों को ज़रूर याद करके जाएं, ठीक है। आने वाले जो क्वेश्चन है वो मैंने दे रखे हैं, जो भी आने वाले प्रश्न हैं, तो आप उन क्वेश्चनों को ज़रूर देख के जाओ। जो, जो 18 से 19 क्वेश्चन हर वीडियो में दे रखे हैं, आप उन वीडियो को मतलब उन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस हर एग्जाम, हर पेपर में जो आप पेपर होते हैं उन पेपर में आप ला सकते हैं, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और दोस्तों को शेयर करना इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। हम आपसे वादा करते हैं कि आपको फेल नहीं होने देंगे, ओके। तो जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ उन क्वेश्चनों को याद करके जाना है और कोई प्रॉब्लम बने तो कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन पे आप टिक लगाएंगे, आपके पास गैस पेपर होगा, बुक होगा, नोट्स होगा, नहीं है यदि ये कुछ भी नहीं है ना, अब इस चीज़ से आप तैयारी करना चाहते हैं, अच्छी तैयारी से करना चाहते हैं, तो हमने अपने नोट्स दे रखे हैं, हमने अपने नोट्स दे रखे हैं, उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप वहां लिखा होगा कि All Notes Download link, आप उस पर टच करेंगे तो सारे के सारे आपको नोट्स खुल जाएंगे। B A Bsc 1st year, second year, third year सारे नोट्स मिलेंगे। साथ ही साथ कंपटीशन के भी वहाँ एक आध दो नोट्स और हाई स्कूल इंटर के भी वहाँ नोट्स डाल रखे हैं, तो आप वहाँ जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ इन क्वेश्चनों के वहाँ आंसर मिलेंगे। लेकिन मैं इस वीडियो से पहले आपको कुछ कहना चाहूँगा। आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, यूके के यूनिवर्सिटी से हैं, बिहार की यूनिवर्सिटी से हैं और एमपी के यूनिवर्सिटी से हैं, तो इन यूनिवर्सिटी में आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉलो होते हैं। बाकी यदि आप राजस्थान से हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। यूपी, यूके और बिहार, एमपी से हैं तो आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इन क्वेश्चनों को अपने नोट्स, बुक, गैस पेपर पर टिक लगा सकते हैं और यहाँ से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है विषाणु, विषाणु जनित पादप रोग। देखिए उनके रक्त, अब लक्षण, अब साथ ही आप जानते हैं कि जो विषाणु होते हैं, जो वायरस होते हैं, उनसे कौन-कौन से पादप में रोग हो जाते हैं ये देखेंगे। और जब रोग होगा तो कैसा उस प्लांट में कैसा मनभव, मतलब कि अनुभव होगा कि उस प्लांट में क्या खासियत दिखाई देने के लगेगी, मतलब कि ये प्लांटेड क्या है, विषाणु से ग्रसित हो गया है, वायरस से क्या हो गया है, ग्रसित हो गया है। तो वो चीज़ आपको यहाँ देखना है। पहले क्वेश्चन पे ये सारे टिक लगाएंगे। अपने बुक में आपके पास नोट्स, गैस पेपर जो भी है आप जिससे तैयारी कर रहे हैं उससे तैयारी कर सकते हैं, या फिर हमारे नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ठीक है। उसके बाद में आता है देखिए स्ट्रक्चर ऑफ बैक, जो बैक्टीरिया फेज होता है वायरस, तो जीवाणु भोजी से कहते हैं, बैक्टीरिया फेज से कहते हैं, उसकी क्या होता है स्ट्रक्चर पूछता है, मतलब कि उसका संरचना किस प्रकार से होती है, बैक्टीरिया फेज की संरचना कैसा होती है वो आपको देखना है। ये सब हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है और इनकी आप वीडियो देखना चाहते हैं, इन सारे क्वेश्चनों के आंसर की वीडियो देखना चाहते हैं तो हमने प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां जाके भी देख सकते हैं। यह हमारा Bsc Paper Hacker जो यूट्यूब चैनल है, जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां जाके भी आप उसको देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसमें भी ये सारी वीडियो पब्लिक अपलोड कर रखी है और साथ ही साथ हमारे Paper Hacker यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में भी अपलोड कर रखी है, तो वहां जाके आप देख सकते हैं सारी की सारी वीडियो वहाँ प्रोवाइड करा रखी है। उसके बाद में है देखिए पौधों में विषाणु का संचरण किस प्रकार से होता है। अब ये जो प्लांट है उसमें जो वायरस था, जो मैंने कहा जनित पादप रोग, उसके लक्षण, अब वो वायरस क्या होगा, यहाँ कह रहा है संचरण किस प्रकार से होता है, मतलब उसके अंदर क्या होता है, ट्रांसमिट किस प्रकार से होता है, उसके प्लांट के अंदर विषाणु किस प्रकार से घुसता है, ठीक है, किस प्रकार से प्रवेश करता है, वो चीज ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन को याद करेंगे, बैक्टीरिया। जो बैक्टीरिया है, जिसका आप बैक्टीरिया के अंदर देखेंगे बैक्टीरिया पोषण किस प्रकार से करता है। जो आपका जीवाणु है, जीवाणु को बैक्टीरिया कहा जाता है, वो अपना पोषण किस प्रकार से करता है, मतलब खाना पीना कहाँ से बनाता है, वो रिप्रोडक्शन मतलब कि वो जनन किस प्रकार से करता है, समझ रहे हो। और साथ ही साथ कुछ बैक्टीरिया लाभदायक होते हैं, कुछ बैक्टीरिया कैसे होते हैं, लाभदायक, जिसे हम यूजफुल कहते हैं। तो यूजफुल बैक्टीरिया कौन कौन से होते हैं वो देखेंगे। साथ ही कुछ बैक्टीरिया कैसे होते हैं, हानिकारक होते हैं, जिसे हार्मफुल कहते हैं। तो कुछ हानिकारक होते हैं तो आपको बताएंगे वो हानिकारक किस किस कारण से होते हैं, तो उन बैक्टीरिया के कुछ नाम आप बता देंगे। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चन आपके लाभदायक बैक्टीरिया, हानिकारक बैक्टीरिया में अंतर पूछ लेता है, उनके रिप्रोडक्शन जनन पूछ लेता है कि बैक्टीरिया जनन किस प्रकार से करते हैं, और साथ ही साथ जीवाणु या फिर बैक्टीरिया का पोषण, वे अपना पोषण किस प्रकार से करते हैं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। उसके बाद देखिए 2021 में आने वाले क्वेश्चन बता रहा हूँ, इन क्वेश्चन से एक भी बाहर क्वेश्चन नहीं जाने वाला है, आप इन क्वेश्चनों को याद करके ला सकते हैं 85% प्लस, जी हाँ। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपको आता है, जो रोगाणु होते हैं उनको हम पृथक्करण किस प्रकार से करते हैं। तो रोगाणुओं को पृथक्करण किस प्रकार से किया जाता है, ये क्वेश्चन पे आप टिक लगाएंगे। साथ ही साथ जो पादप विषाणु का पृथक्करण, देखिए यहां हमने देखा था रोगाणु का पृथक्करण, यहाँ है पादप विषाणु, जो विषाणु है उनका पृथक्करण, मतलब कि उन्हें अलग किस प्रकार से किया जाता है, पादप से विषाणु को अलग किस प्रकार से किया जाता है, मतलब अलग करके कैसा देखा जाता है, पृथक्करण करना, ठीक है, वो देखेंगे। साथ ही साथ आप ये तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, इसको टिक लगा लो, बहुत ही ज्यादा वेरी इंपॉर्टेंट है। टीएमबी संरचना, टीएमबी वायरस जानते हो, ठीक है, उसकी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछता है अल्ट्रा स्ट्रक्चर बनाइए, इसका ये पूछ लेगा, साथ ही साथ स्ट्रक्चर पूछ लेगा टीएमबी का, वो देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप टिक लगाएंगे बैक्टीरिया, बैक्टीरिया कोशिका की अल्ट्रा स्ट्रक्चर। तो बैक्टीरिया कोशिका का अंदर देखिए, यदि हम बैक्टीरिया कोशिका को अंदर से काटें अल्ट्रा स्ट्रक्चर, तो बैक्टीरिया सेल्स अल्ट्रा स्ट्रक्चर, तो बैक्टीरिया की कोशिका को हम अंदर से काटा जाए, काटा जाए तो वो अंदर से किस प्रकार की दिखाई देती है। अल्ट्रा स्ट्रक्चर का मतलब यही है, अंदर वाली किस प्रकार से दिखाई देती है काटने के बाद, वो देखेंगे। साथ ही साथ जो बैक्टीरिया कोशिका होती है वो कितने प्रकार की होती है, मतलब कि उसके टाइप कितने होते हैं बैक्टीरिया कोशिका के, वो देखेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, वो है कवकों के सुगाय, जो सुकाय संगठन होता है, ठीक है, तो सुखाय संगठन और कवक किस प्रकार से जनन, फंगल्स होते हैं वो किस प्रकार से जनन करते हैं करते हैं, साथ ही साथ जो फंजाई होते हैं, ठीक है, जो फंगस कह सकते हैं या फंजाई कह सकते हैं, तो फंजाई के महत्व क्या होते हैं, फंगस कहते हैं फंगस फैल रहा है, कवक फैल रहे हैं, तो वही चीज। और इससे क्या होता है, जो आपको जो खुजली वगैरह होती है ना, जानते हैं, वो फंगस मतलब कि फंजाई के कारण होती है, ठीक है, कवक के कारण होती है, ठीक है। और इसके लिए जो सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट टैबलेट होती है, जब इंसान को खुजली वगैरह हो जाती है, आपने देखा होगा दाग वगैरह होते हैं, वो सब फंगल्स के कारण होते हैं, फंजाई के कारण होते हैं। और ये जो फंजाई होते हैं इनको ख़त्म करने के लिए सिर्फ एक ही टैबलेट आती है, वो है जिसे कहते हैं टर्मिनाफाइन भी कहते हैं, एक होता है टर्मिनाफाइन और इंट्राकोनाजोल। ये दो टैबलेट होती हैं, एक कैप्सूल होता है, इसे सुबह शाम यूज करते हैं, और टर्मिनाफाइन को केवल दिन में 24 घंटे में एक बार यूज करते हैं, तो कैसी भी खुजली हो या फिर दाग हो जाते हैं वो सारे ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है। तो ये एक मैंने आपको एक बहुत अच्छी राय दे दी जो आपके लिए एक बहुत ज़्यादा ये महामारी फैल रही है खुजली वाली, ठीक है, मतलब फंगल्स जो होते हैं या दाग हो जाते हैं लोगों के, तो वो सब कुछ फंगल्स के कारण होते हैं। तो उसका इस्तेमाल करने से ये चीज़ खत्म हो जाती है। आप एक बार इस्तेमाल ज़रूर करिए यदि ऐसी कोई प्रॉब्लम है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता है विषाणु, विषाणु की संरचना। आप देखिए वायरस दिखता कैसा है, संरचना कैसी है भाई वायरस की, और वायरस का क्लासिफिकेशन, वो किस कुल में पाया जाता है, वंश क्या है, वो सब कुछ, उस क्लासिफिकेशन का मतलब यही है ना। तो विषाणु की क्लासिफिकेशन और विषाणु का वायरस, मतलब कि उसका अल्ट्रा स्ट्रक्चर, वायरस का क्या देखना है, अल्ट्रा स्ट्रक्चर, मतलब कि साथ ही साथ स्ट्रक्चर देखना है और किस प्रकार से दिखाई देता है स्ट्रक्चर ऑफ वायरस। तो वायरस की संरचना आपको अच्छी तरीके से देख लेना है। अब आता है सूक्ष्म जीवों का कल्चर करने की विधि। अब देखिए सूक्ष्म जीव है कोई, उन्हें हम कल्चर किस प्रकार से करेंगे, माइक्रोवेव। तो कल्चर करना मतलब कि देखना, उन्हें अलग करना, कल्चर कहलाता है। तो किस प्रकार से कल्चर करते हैं वो आपको याद करना है। साथ ही साथ आता है ब्लैक मोल्ड पर जीवन चक्र। तो ब्लैक मोल्ड है उसका आपको जीवन चक्र, life cycle of black mould, तो ब्लैक मोल्ड का जीवन चक्र क्या है वो आप याद करेंगे। साथ ही साथ ये हमारे सारे नोट्स में आपको मिल जाएगा। यदि आप अपने तैयारी से करना चाहते हैं, नोट्स को परचेज नहीं करना चाहते, तो आप खुद से तैयारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हम ये चाहते हैं कि आप अच्छे नंबर से पास हो, बाकी कुछ भी नहीं, ठीक है। मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं, इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को याद करके जरूर जाना। और 2021 में मैं बोल रहा हूं, 2021 में 85% प्लस लाना, ठीक है, पक्का मिलेगा आपको 85% यहां से। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब बहुत ज्यादा पूछा जाता है, जो क्रोसीफेरी है उसका एक कुल का सफेद, कैसे कह सकते हैं, सफेद टिड्डी रोग, ठीक है, उनके लक्षण किस प्रकार से होते हैं और किस प्रकार से ये नियंत्रण किया जा सकता है, ठीक है। तो सफेद टिड्डी रोग रोग लग जाता है, उसके लक्षण क्या है, साथ ही साथ किस प्रकार से इसे नियंत्रण किया जाता है, वो सेफ क्या होता है, क्रोसीफेरी कुल का एक सदस्य के कारण होता है ऐसा, एक जंतु, एक वायरस, एक बैक्टीरिया होता है, उसके कारण ऐसा कुछ होता है, ठीक है, उसके बारे में आप देखेंगे। साथ ही साथ आप जानते हैं जो गेहूं है उसका काला टिड्डा रोग लग जाता है। क्या होता है, गेहूं में आपने देखा होगा कि काला काला हो जाता है गेहूं, और वो उसे क्या कहते हैं, टिड्डा रोग कहते हैं। तो काला जो कीटक रोग सकते हैं या फिर काला कीट रोग कहते हैं, ठीक है, तो काला कीट रोग कहता कहा जाता है। और इसका क्या होता है, जीवन साइकिल, मतलब कि उसका जो गेहूं में आपको काला काला दिखाई होगा उसे कीट रोग कहते हैं। तो इसका लाइफ साइकिल मतलब किस प्रकार से ये पैदा होता है वो सब कुछ यहाँ देखना है, ठीक है।
ठीक है ना। तो उसके बाद में आता है ब्लैक रॉस्ट ऑफ वीट कह सकते हैं, तो ये आपको देखना है। साथ ही साथ माइक्रोप्लाज्मा पर ये शॉर्ट में आपको देखने को मिलता है। क्या मिलता है? शॉर्ट क्वेश्चन जो आते हैं आपके, उसमें देखने को मिलता है कि माइक्रोप्लाज्मा है क्या, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है एग्रीकस, उसका जीवन चक्र, life cycle Agaricus, Agaricus of life cycle या लाइफ साइकिल ऑफ एग्रीकस, बात भी है। तो आपको एग्रीकस की लाइफ साइकिल मतलब कि जीवन चक्र को देखना है। साथ ही साथ वायराइड्स क्या होते हैं वो याद करना है, वायराइड्स क्या होते हैं उस पर टिप्पणी आपको देखिए। उसके बाद में आता है प्रोकैरियोटिक्स और यूकैरियोटिक्स, इन दोनों में अंतर पूछा जाता है। प्रोकैरियोटिक्स क्या होती है, यूकैरियोटिक्स कोशिका, इनकी दो कोशिकाएं होती हैं, प्रोकैरियोटिक कोशिका, यूकैरियोटिक कोशिका में अंतर बताइए, तो ये क्वेश्चन आपको याद करेंगे। ईस्ट कोशिका आप जानते हैं, ईस्ट कोशिका क्या होती है, उस पर ईस्ट सेल मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है। खाने वाले कवक कौन कौन से होते हैं, मैंने कहा था कुछ लाभदायक, कुछ हानिकारक, कुछ खाने वाले कवक कौन कौन से हैं, उन कवकों को आप पर टिप्पणी लिखनी है, खाने वाले कवक कौन कौन से हैं। उसके बाद में gram positive gram negative bacteria क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, हर साल एग्जाम में बनता है। ग्राम पॉजिटिव क्या होता है, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। साथ ही साथ ग्राम अभिरंजन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कवकों द्वारा उत्पन्न पादप रोग, तो आप जानते हैं जो फंगल्स होते हैं, फंजाई होते हैं, उनके द्वारा पादप में कौन कौन से रोग उत्पन्न हो जाते हैं, ठीक है, कैसे कैसे रोग उत्पन्न होते हैं वो आप देखेंगे। ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ट्रांसफॉर्मेशन पर टिप्पणी आती है आपको, ये शॉर्ट में पूछता है, ठीक है। ऑटोक्लेव का होता है ये आप देखिए। साथ ही साथ ट्रांस जो होता है ट्रांसडक्शन, तो ट्रांसडक्शन क्या होता है, ट्रांसडक्शन पे आपको एक मतलब कह सकते हैं कि इस पे एक टिप्पणी पूछी जाती है छोटी सी, जो शॉर्ट में बनती है, उसको आपको बताना है। प्लाज्मिड्स क्या होता है ये देखेंगे। फेरिंग रिंग क्या होती है, फेरिंग रिंग पर टिप्पणी पूछता है। <coughs> उसके बाद में आता है, उसके बाद में पूछा जाता है, आप जानते हैं सिकंजा जो बॉन्ड होता है, सिकंजा बंड, ठीक है, जिसे हम क्लब क्लब भी कह सकते हैं, क्लब क्लब कॉन्सेक्शन क्या होता है, जिसे बंद कहते हैं, तो सिकंजा बंद होता है, उसके बारे में देखेंगे। साथ ही साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, जो हीलो एक होता है हीलोकार्पिक और यूकार्पिक, तो हीलोकार्पिक और यूकार्पिक में अंतर पूछता है, क्या पूछता है, इन दोनों में अंतर पूछता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम 2021 के लिए थे। तो आई होप आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करिए, ठीक है। और इस वीडियो को आप Paper Hacker यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं और Bsc की पूरी तैयारी करनी है, केवल Bsc के आप स्टूडेंट हैं तो Bsc paper hacker YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब सब्सक्राइब करिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका नंबर मिल जाएगा, आप वहां जाके देख सकते हैं। साथ ही साथ हमारा व्हाट्सअप नंबर भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, कोई प्रॉब्लम है तो हमें मैसेज कर सकते हैं। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।